आज मैं बना रही हूं चटपटे मजदार कोड़े इसके लिए हमें चाहिए बेसन एक कप एक टी स्पून कुटीवी लाल मिर्च दनिया पौडर एक टेबल स्पून और साथ में ये गरम मसाला जीरा पौडर सबस मिर्चेंट नमक लाल मिर्च का पौडर हरा दनिया प्याज अलू और पानी चलें स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम डालेंगे बेसन बेसन में डालेंगे सारे कुश्क मसाले डालेंगे पानी डालके इसको अच्छे से मिक्स करेंगे इसको अच्छे से पैंटेंगे जितना बेसन को फैंटेंगे हवा पास होगी अंदर उतने ही प्रिस्पी और खस्ता बनेंगे प्रिस्पी करता है कर दो लो कि पपने टो औिम नचाव कोा उत हुऊ sûr कि विधन रहा हुआ है कि दोते हैं...... अबलस्मेदा लेंगे सबस्लिंगा यास वास वास्वी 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 पकोड़ों चाहिए अब इसको मिक्स करणे। यह पकोड़ों का मिक्स्चर अब हम इसको करते हैं फ्राइब लेल गर्म हो गया है अब हम इसमें डालेंगे फ्राइब भ्पैको बनना दोपता है कोड़े फ्राइब हो गया है अब हम इसको निकालने लेगे बैस इतने ही फ्राइब करने इससे ज्यादा निकरने लेगे जी साथियों हाजर हैं चटपोटे पकोड़े खाये और लुट फटाये अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर और सब्सक्राइब कीजिए थेंक यू सो मच